नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पे और मैं सरिता दिल्ली से। देखिए ये तामझाम लेकर के क्या मैं बैठी हूँ, आप भी कह रहे होंगे कि क्या शुरू हो गई फिर। कुछ नहीं, बस ये पिछले दिनों याद है ना, इस वाले कपड़े से मैंने एक पिलो कवर बना के आपको दिखाया था। अब वो पजामी का एक पैर बचा हुआ था और कुछ और कपड़ा बचा हुआ था, तो मैंने सोचा कि इससे भी कुछ बनाया जाए। तो ये मसनद पड़ा हुआ था, मैंने कहा इसका कवर बनाते हैं, देखते हैं क्या बना पाती हूँ। तो जैसे नाप लिया था वैसे ही मसनद को उस एक पैर के अंदर दो तरफ से तो स्टिच था, अंदर डाला और उसके नाप के हिसाब से मैंने कट कर लिया। बहुत इजी था, हम चाहते तो बस यूं ही छोड़ देते इसको, लेकिन पजामी के एक नीचे वाले पोर्शन में आपको पता है कि वो स्टिचिंग होती है और दूसरी तरफ जिधर से कट किया था उस तरफ मुझे इस तरह से मोड़ लेना था, तो ऐसे मोड़ के मैंने स्टिचिंग कर ली। और अब इसके लिए मुझे और स्टिच नहीं करना था, कुछ भी नहीं था, इसमें धागा डालना नहीं था। आप चाहें तो इसे जैसे टॉफी का रैपर होता है ना दोनों तरफ से, उसी तरीके से अगर आपके पास पुरानी राखी है या कुछ है तो बांध सकते थे, लेकिन मैंने इसके लिए देखिए गुत्थी का इस्तेमाल किया। मेरे पास बहुत सारी ये गुत्थियां रखी हुई थी, किसी ओकेजन में मैंने मंगाया था तो पड़ा हुआ था मेरे पास। तो इस गुत्थी में मैंने ये जो रैपर आता है ना पैकिंग वाला, ये पैकिंग वाला रैपर को छोटे पीस में कट करके मैंने आ, सब में डाला है। इससे ये फ्लफी हो जाता है, ये जो गुत्थी है देखने में बहुत अच्छी। और ये आइडिया पता है कब आया, मेरी नानी के पास ना वो हमेशा सराहने में ना अपनी गुत्थी बांध के रखा करती थी, तो वो मुझे बड़ा अच्छा लगता था, अट्रैक्ट करता था बचपन से, तो वो दिमाग में मेरे था। तो मैंने कहा चलो इस गुत्थी का ही इस्तेमाल कर लेते हैं। तो इस तरह से मैंने दोनों ही पजामियों के एक एक जो पैर बचे थे उससे गुलाबी वाला तो तैयार कर लिया। और कैसे मैंने इसे बांधा है वो आपको दिखाती हूँ। दोनों तरफ से ओपन है, बस स्टिच किया हुआ है और इसके अंदर ये डाल के मसनद को और ये गुत्थी में भर लिया वो, और इस तरह से मैंने डाल के और धागे से जो गुत्थी के धागा होता है ना उसे बैक साइड में ले जाकर उसे वहां पे टाइटली मैंने बांध दिया उसे। पहले एक यहाँ पे गांठ लगाई और <laughs> गांठ लगाने के बाद फिर वापस इसे मोड़ कर लाने के इस तरह भी ला करके मैंने एक गांठ लगा दी, तो ये बहुत ही मजबूत हो गया। अब इसके लिए क्या करना था कि जब भी मुझे इस मसनद के कवर को वॉश करना होगा तो इस गुत्थी से आ, मैं खोल करके निकाल के, और दोनों तरफ से ओपन है, बहुत इजीली मैं इसे बाहर निकाल के वॉश कर सकती हूँ। तो अब इसे टॉफी का शेप देने के लिए, टॉफी के रैपर का शेप, शेप देने के लिए दो दूसरे तरफ भी गुत्थी बांधनी थी, तो मैंने इस तरह से चार चार गुत्थियां एक मसनद के कवर के लिए तैयार की थी। तो फाइनली मैंने आठ गुत्थियां तैयार की थी और इस तरह से इसमें भी मैंने बांध करके और इसे भी सेम उसी तरीके से पहले इधर से गांठ लगाई और फिर वापस मोड़ के मैंने गांठ लगा दी। तो बीच वाला जो कपड़ा था उतना ही मैंने रखा था उसकी लंबाई कि वो बड़ा थोड़ा सा रोज के शेप का दिखाई देता। तो जब दोनों गुत्थियां बांधी तो बीच में एक वो फ्लावर के शेप जैसा, देखिए कि अभी मैं आपको दिखाती हूँ इसको। हाँ, ये बांध लिया टाइटली। अब बांध के देखिए, अब बीच वाला पोर्शन थोड़ा सा रोज के शेप का दिखने लग गया, देखा, ये देखिए इतना सुंदर सा। तो इस तरह से मेरा ये दोनों मसनद तैयार हो गया। और जब तैयार हो गया तो मैं अब सोच रही थी कि इसमें से कौन सा अच्छा लग रहा है। देखिए यहाँ चेयर पे रख के दिखाती हूँ, थोड़ा लाइट जला देती हूँ। ये मेरे बेडरूम में ही रखा हुआ है चेयर, कॉफी चेयर है, टेबल है। तो अब ये थोड़ा कैमरा भी ठीक कर लूँ मैं। तो इस तरीके से ये देखिए दोनों रखा। तो अब उसके बाद ये कपड़ा बच गया था, ऊपर वाला जो आसन वाली जगह होती है ना, वो वाली जगह। तो अब इस कपड़े का क्या करना था, मैं चाहती तो यहाँ से कट करके शॉर्ट्स बना लेती और गर्मी का मौसम है तो घर में टी शर्ट्स के साथ में पहन सकती थी। लेकिन मैंने कहा कि नहीं, इसे मैं थोड़ा बहुत ज्यादा ही शॉर्ट हो जाता ये। तो ये आसन वाली जगह को मैंने पहले कट किया। मैंने कहा कि इसे स्ट्रेट करके देखती हूँ, जब बिल्कुल सीधा हो जाएगा तो हो सकता है दिमाग में कोई आइडिया आ जाए। तो वो आसन वाली जगह को मैंने कट कर दिया। फिर मैंने ये जो एक थोड़ा सा बड़ा वाला पैर था, जो कपड़ा थोड़ा ज्यादा लंबा दिख रहा था, उस वाली जगह को भी मैंने कट करके निकाला। क्योंकि पिलो कवर जब मैंने इसके एक पैर से निकाला था तो पिलो जो था रेक्टेंगल वाला वो थोड़ा छोटा था और मसनद के लिए थोड़ा लंबा कपड़ा था, तो इसीलिए ये थोड़ा सा कपड़ा रह गया। अब जब ये निकाल लिया तो आसन वाली जगह काट दी। तो दो तीन बार मैंने इसे उलट के पलट के देखा कि इसका क्या बनाया जाए, क्या करूं मैं। तो थोड़ा दिमाग में कुछ कुछ आइडिया आ रहा था, बार बार इसे मैं इकट्ठा करके देख रही थी, इसे थैला बनाया जाए आ, कि बड़ी गुत्थी बना ली जाए, गुत्थी टाइप से भी बन जाता। लेकिन मैंने कहा कि नहीं, अब मेरे दिमाग में एक बात आ गई थी कि अब इसे मुझे बनाना क्या है। तो इस तरह से मैंने क्या किया कि वो जो आसन वाली जगह थी उसको देखिए कि मैंने स्टिच कर दिया। स्टिच करके फिर इसे सीधा करके देखा तो एक लाइक स्कर्ट मुझे दिख रहा था। ये ऊपर वाले इलास्टिक थी जो कमर वाली पोर्शन जगह की होती है, ये वाली इलास्टिक थी और वो नीचे वाला पोर्शन था। अब मैंने बिल्कुल फाइनल कर लिया था कि इसका मुझे बनाना क्या है। तो जो नीचे वाला ओपन वाला एरिया था उसमें मैंने फिर से स्टिचिंग की, इस गुल गुलन किया इस कपड़े पे।
और गुलन करके जैसे फ्रिल बनाते हैं ना, उस तरह से पूरा इकट्ठा कर लिया फ्रिल बना करके, और इसे मैंने इकट्ठा करके टाइटली यहाँ पे फिर एक गांठ दिया। गांठ देने के बाद दोबारा तीन बार ऐसे घुमा के इसको गांठ दे लिया और बहुत अच्छे से मजबूती से इसे स्टिच कर दिया, तो ये तैयार हो गया। ये देखिए, ये थोड़ा सा कपड़ा बचा था। अब इसी तरीके से मुझे गुलाबी वाले का भी आसन कट करके इसे भी इसी तरह से स्कर्ट नुमा तैयार करना था। उसके बाद जो आइडिया था उसके लिए मैंने एक ये पुराना सा कपड़ा था उसे निकाला और इसमें मैंने स्टफ किया। फिर वही जो ये रैपर होता है ना, रैपर को ही ये इसमें ना वो स्टिच वाला होता है ना, बहुत फ्लफी होता है, वो टिप टिप बजता नहीं है वही, तो इसे गोल किया मैंने और फिर इसे लगा करके जूड़े के स्टाइल में एक घुंडी जैसा जो, जो आता है ना, नॉब होता है किसी चीज का, तो उस तरीके से मैंने ये देखिए ये बिल्कुल एक लॉलीपॉप जैसा बन गया और इसे मैंने इस तरह से कपड़े में डाल के तैयार किया और फिर यहाँ इसे टाइटली सिल लिया। अब जब ये टाइटली मेरा तैयार हो गया था तो तैयार करने के बाद जो बाहर का एक्स्ट्रा ये कपड़ा था इसे मुझे कट करके निकालना था, क्योंकि यह कैंची भी मेरी किचन की है। कुछ खरीदूंगी और सामान जब मैंने ये काम शुरू किया है, आप सबने बहुत ने मुझे सलाह दी है, तो अब ये कट करके निकाल दिया मैंने। और जब ये कट करके निकाल दिया तो इसे मुझे उसमें लगाना था। अब ये देखिए कि मैंने इसमें फाइनली जो गोल करके यहाँ पे फ्रिल तैयार किया था ना, फ्रिल वाले पोर्शन में मैंने इसे लगा दिया, तो ये एक नॉब जैसा हो गया। इसे आ रहा, हाँ देखिए ऐसे देखे, ये देखिए ऐसे पकड़ के उठाने लायक हो गया और ये नीचे का ओपन था। अब तो थोड़ा थोड़ा आप भी समझ ही गए होंगे कि इसका मैंने करना क्या है और क्या बनाया है। इसी तरह से मैंने दोनों गुलाबी वाले को भी तैयार किया और एक पुरानी सी डॉल थी, यूं ही रखी हुई थी, तो मैंने इस डॉल को इसके साथ स्टिच कर दिया, तो ये भी बड़ा खूबसूरत सा लग रहा था। तो इस तरह से मैंने इसे तैयार कर लिया और तैयार कर लेने के बाद अब आइए देखिए कि मैंने एक पजामी से कितनी सारी चीजें तैयार की। देखिए एक पजामी से मैंने ये तैयार किया, पहले ये गुत्थी वगैरह लगा करके मैंने ये मसनद का कवर तैयार किया, मतलब एक एक पैर से ये तैयार, एक एक पैर से ये पीछे वाला आ, मैंने जो रेक्टेंगल पिलो कवर था वो तैयार किया था। अब ऊपर वाली पोर्शन बच गया था, जो कमर वाला पोर्शन होता है जिसमें इलास्टिक था, तो उस इलास्टिक वाले पोर्शन को नीचे की तरफ रखा मैंने और ये मेरा इलेक्ट्रिक राइस कुकर था उसका एक कवर बन गया। और जब उसे मैंने पहनाया तो ये देखिए नीचे से ग्रिप आ गया और बहुत अंदर बढ़िया से ये कवर कर लिया। और ये मेरा मिक्सी था, ये एक मिक्सी का कवर बन गया कलरफुल। तो ये भी नीचे इलास्टिक वाला पोर्शन देख रहे कितने बढ़िया से इसने ग्रिप कर लिया है। तो देखा एक पजामे से कितनी सारी चीजें हमने तैयार कर ली। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं, पुराने कपड़े को, पजामे को फेंकने से पहले एक बार सोचिएगा जरूर। और video कैसा लगा ये भी बताइएगा। अब मैं चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट video में। नमस्कार।